सो हेलो किसके चलो इस वीडियो को स्वागत है सभी का एक और वीडियो में। आज मैं ओल्ड बेसन में आ चुका हूँ, जो कि वन ऑफ द बेस्ट, या फिर मैं कहूँ तो बेस्ट हॉट ड्रॉप है भाई। हाँ बिल्कुल है बेस्ट। I know मैंने आइलैंड की काफ़ी बार तारीफ करी है, लेकिन भाई ओल्ड बेसन दिल के करीब है। ये हॉट ड्रॉप हर बार साथ देता है। वो अलग बात है इस बार यहाँ पर कोई नहीं आया। हाँ बिल्कुल, बट हो जाता है भाई कभी कभी, you know best से बेस्ट चीज़ भी कभी कभी नहीं करती काम। तो मैं गाड़ी लेता हूँ और मैं थर्ड ही निकलूंगा। ये हमेशा का ये यूनिवर्सल ट्रूथ है भाई कि जो भी आएगा ओल्ड बेसन उसे थर्ड हिल जाना ही पड़ेगा, वो यहाँ Central road नहीं जाएगा। ज़रूर जाता मैं वैसे अगर वहाँ पर रेड जोन का प्रकोप हर टाइम नहीं रहता तो। खैर मैं थर्ड हिल आता हूँ और यहाँ बंदे होते हैं। लेफ्ट वाले ब्लू घर से तो मेरे को फुटस्टेप आया, लेकिन इस ट्रिपल स्टोरी में भी कोई होता है भाई। दूसरे वाले बंदे का जिसने जय हिंद जय हरियाणा नाम रख रखा था अपना, भाई उसका पता नहीं था मेरे को यहाँ पे है। हाँ मुझे पता था एक दूसरे बंदे का, लेकिन वो नीले वाले घर की तरफ है जो कि अभी भी है, फुटस्टेप आ रहे हैं उसके। खैर आ, वो नूब था इसलिए मैं बच गया, नहीं तो वन एच पी था भाई, मैं बहुत ईजी था मेरे से मारना। खैर जो भी हो, अब वो जो दूसरा बंदा होता है नीले घर में जो था, वो उस जय हिंद जय हरियाणा वाले बंदे का किल चोरी कर लेता है, मतलब मेरा किल एक तरह से। वो देखो सामने कुत्ते पिटने वाला तो बहुत तगड़ा। मोली फेंकी मैंने, मेरी जो जली हुई थी वैसे मैंने उसकी जला दी यहाँ पर। वो अलग बात है उसने मेरी जलाने के लिए मोली नहीं फेंकी थी। खैर ये ग्रेनेड कुछ कर सकता है। शिट, वो उस कॉर्नर में चला गया, जबकि मेरे को उस रूम के अंदर जो कॉर्नर है ना वहाँ वहाँ फेंकना है, ये परफेक्ट है। उप्स, बहुत मज़ा आया। अब देखो गेम खेलते तो मेरे को ऐसा लग रहा था कि शायद ना वो जो बंदा है वो शायद इससे रिवाइव लेने गया है, तो इस मुझे लगा एक और होगा यहाँ पे कोई, मुझे लगा था ये हरियाणा का टीममेट है, पर नहीं, ये घटिया आदमी मेरा किल चोरी कर लेता है। अब पता चलता है मेरे को एक्चुअल में जब गेम गेम खेल रहा था तो कोई दिक्कत नहीं है, मैंने उस बॉट को मार के एक तरह से किल वसूल कर लिया वो वाला भी, तो सब कुछ बैलेंस आउट हो गया। मैंने तीन रियल प्लेयर्स मारे, तुम भी यही समझो, मैं तो यही समझता ही हूँ। मैं अब स्की करके निकल चुका था आगे गाड़ी लेने। हाँ तुम सोच रहे होंगे पुरानी गाड़ी का क्या हुआ, अब तुम समझ ये भी समझ जाया करो कि मेरी ड्राइविंग तुम्हें पता है बहुत ज़्यादा ही नेक्स्ट लेवल है, मैं बिल्कुल पागलों की तरह चलाता हूँ, तो मैंने फंसा दी पीछे गाड़ी कहीं। बट टेंशन नॉट, सामने एक ब्रांड न्यू यूएस मेरा वेट कर रही है, बट अभी शायद मेरे को यहाँ पर सामने वाले बंदे का वेट करना चाहिए। पीपी भाईजान चल रही है यहाँ पे और पास ही चल रही है, मतलब उन पीले वाले घरों के, तो यहाँ पे मुझे एक बार दिख गया तो मैं मार दूंगा। रेड डॉट से you know ऐसे इतने डिस्टेंस पे मारना काफ़ी आसान हो जाता है। ओके, एक और बंदा आता पीछे से जो कि बड़ी जल्दी में है Central road जाने के लिए। ब्रदर बहुत ज़्यादा सही कनेक्ट हुए थे शॉट्स, तीन चार, मतलब दो हेडशॉट तो लग गए थे और एक बॉडी शॉट, लेकिन वो बच के निकल ही गया।
एफ, इसको तो झप लिया भाई किसी ने। बग्गी वाले बंदे का कीमा बना दिया, पक्की बात है। ये जिसको मैंने फिनिश करा शायद वही बंदा था, है ना, क्योंकि वो तो जितना मुझे याद है अकेले गया था और वहाँ पे सिर्फ दो गाड़ियाँ, एक यूएस और एक बग्गी। तो ऑफकोर्स यूएस में एक टीम होगी जिसने बग्गी वाले को धप झप दिया होगा और वो इस तरफ आया। मतलब देख रहे हो किस तरह से किल मेरी किस्मत में लिखा था, उनके पास था फिर भी आके मेरे सामने उसने प्राण दिए। खैर वो लोग निकल रहे हैं और अब तुम्हें बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है, बिल्कुल रेडी रहना भाई। बहुत सही, काफ़ी लो कर चुका हूँ एक दो को मैं। सारे चीटर्स है पर भाई जब बैठे रहोगे तो थोड़ी ना तुम्हारे चीट्स एक्टिवेट रहेंगे और तुम्हें बचा लेंगे, क्योंकि जितना मैंने देखा इनकी इतनी बस की नहीं है जितने भी चीटर्स हैं इनके पास you know health health वाला कोई हैक हो कि हाँ तुम शूट करो इनकी हेल्थ ही कम नहीं हो रही, नहीं ऐसा तो नहीं है। देखो इनकी भाई पीटी क्या चमकी पड़ी है, मज़े आ गए यार। और यहाँ पर अगर तुम गौर से देखोगे तो सारी गाड़ियाँ जली पड़ी है, बग्गी जली पड़ी है, ये यूएस जली पड़ी है, मेरी यूएस भी डैमेज्ड है और पीछे एक डाशी होती है वो भी डैमेज्ड है पूरी तरह से। मतलब भाई कोई एक वेपन तो ढंग का होना चाहिए था, और मजबूरी है तो इंसान कुछ भी करेगा। तो मैं ये डाशिया बिल्कुल नहीं उठाता, मेरी वाली यूएजी लेके चला जाता हूँ क्योंकि ये ज़्यादा ड्यूरेबल है। मैं चाहता हूँ स्टेडियम और ज़रा कट देखना कितना तगड़ा लेता हूँ मैं यहाँ पे, मतलब रियल लाइफ में भी ले सकता मैं, खैर रियल लाइफ में तो मेरे को चलानी भी नहीं आती। अब ये कट तो बहुत ज़्यादा क्लीन था, लेकिन मेरे को डर इस बात का था कि इस ऑलरेडी उड़ी हुई गाड़ी को कोई उड़ा ना दे। लेकिन मैं बता रहा, मैं चाहता हूँ उड़ा दो भाई, बिल्कुल उड़ा दो, बम फेंको, क्योंकि कोई आता ही नहीं। पूरा स्टेडियम खाली, दो मिनट हो चुकी थी मेरे को घूमते हुए। वो अलग बात है अभी भी कोई गन शॉट की आवाज़ स्टेडियम से नहीं आई, स्टेडियम में अभी भी कोई नहीं है, बट हाँ इस चीज़ का रियलाइजेशन होगी कि हाँ कुछ रियल प्लेयर्स बचे हैं। और ये दो दो रियल प्लेयर्स थे, एक ने जिसने मारा डीनो जेम्स था उसका नाम, और जिसको मारा एस्टल के रानी। तुम सोच रहे हो यार मरने वाले का भी नाम देख रहा है, तो हाँ यार मैं देख रहा हूँ, क्योंकि मैं चाहता था कि मैं ही सबको मारूँ इस बार, क्योंकि तभी ये मैच एक लेजेंडरी मैच में कन्वर्ट होगा। बंदे इतने सारे कम बचे हैं, बट फाइन, उसका तो नाम मैंने याद रख लिया डीनो जेम्स। बहुत देर हो चुकी थी, अराउंड दो मिनट हो चुकी थी, जोन आ जाता है अब। तो मुझे लगा शायद मेरा अपर हैंड है, मैं यहीं पे वेट करता हूँ उस बंदे का, मैं एकदम से बीच में या जोन में कहीं खिसकूंगा नहीं, वो आएगा यहीं से आएगा तो मैं उसको मार दूंगा आराम से। अब मेरे को डर इस बात का भी था कि कहीं वो एक चीटर हो, है ना, तो मैं बिल्कुल ऊपर छत से देखूंगा तो मेरा पूरी बॉडी रिवील हो जाएगी, सेकंड्स में मार देगा वो। What the heck, gun shot के बाद सामने से आती है और वो देखो उसका नाम भी आया डीनो जेम्स। भाई हद है बंदे की यार, कैसे पहुंच गया वो इतनी जल्दी वहाँ पे। आप यहाँ से थोड़ा बहुत फील मेरे को आने लगी कि भाई ये शायद चीटर ही है, मैं सही गेस कर रहा था, बट देखते हैं। अब मैं देखो स्की करके भी जा सकता हूँ उस तरफ, लेकिन डर लगा भाई, मुझे लगा डर कि हाँ पैदल जाऊँगा तो दस सेकंड लग जाएगी, दस सेकंड में एक बार तो नज़र मार ही लेगा। तो गाड़ी से अगर किस्मत रही वो नहीं देख पाया तो मैं तीन सेकंड में उस तरफ पहुँच जाऊँगा।
यप, उस तरफ से मेरा मतलब था इस तरफ, क्योंकि यही जगह बस जोन में बची है और वो जो, जो उसकी शैक है जहाँ पे उसकी कार है वो जगह आउट ऑफ द जोन है, तो उसे यहाँ आना पड़ेगा। तो अभी भी मेरे पास जोन का you know upper hand है, तो मेरे को बस वेट करना है और उस बंदे को आने देना है। अब वहाँ से देखो वो आता तो दिख नहीं रहा कहीं भी मेरे को, मतलब दिख ही नहीं रहा। क्या पता वो जैसे पहले अपार्टमेंट था वहाँ से गायब हुआ, तो क्या पता यहाँ से भी एकदम से गायब हो जाए और मेरे पीछे है अगले कुछ सेकंड में। हो सकता है भाई, कुछ नहीं भरोसा, क्योंकि मैं पूरे टाइम उसको देख रहा था कि कहाँ से आएगा कहाँ से आएगा, और फिर भी भाई बंदा पूरा एक चक्कर मार गया यहाँ तक। बहुत तगड़ा फ्लैंक मारा इसने, पता नहीं कैसे। चलो भाई, मतलब मैं बता रहा मैंने सीन कट कर दिया, लेकिन यहाँ पर भी एक मिनट हो जाती है। लेकिन ये फाइनली कुछ प्रेजेंस अपनी फील कराते कि मैं हूँ यहाँ पर। ग्रेनेड फेंका और क्या पता अगला ग्रेनेड भाई सीधे शैक में आ जाए, क्योंकि आसपास ही फटा था, मतलब बंदे को पता तो है कि मैं शैक में हूँ, और इसके अलावा हर जगह हर चीज़ ओपन में ही है, तो एक कॉमन सेंस है, उसे पता ही होगा। मैंने स्मोक फेंक लिया क्योंकि मुझे पता है भाई कभी भी ओपन में मेरे को जाना पड़ सकता है, तो फेंक ही लेता हूँ स्मोक। तो बंदा सामने आ चुका है, देखो स्मोक की फॉर्मेलिटी तो करनी पड़ती है, भले सामने हैक करो कैसे बंदा हो। सामने कहीं आया तो एक बार ग्रेनेड फेंक के देख लेता हूँ, जितना डैमेज जाएगा उससे मेरे को पता चल जाएगा बंदा है किस तरफ। ओके गया, ठीक ठाक डैमेज गया, तो उसी तरफ मैं एक और ग्रेनेड फेंकूंगा, लेकिन बंदा हट जाता है। फाइनल ब्लो, और यार करते हैं किचन डिनर। डीनो जेम्स को लपेट ही दिया फाइनली। और पता ना तुम्हें कैसा लगा यार ये वाला मैच, माना कि किल्स टेन प्लस भी नहीं हो पाया, बट स्टिल ये एक बहुत अच्छा मैच था मेरे हिसाब से तो, क्योंकि ऑलमोस्ट सारे मैंने रियल प्लेयर्स मारे हैं। और आगे एक मोंटेज जो कि बोले कि जरूर जाना यार। And thanks supporting, good bye.
Oh, broken dreamer, is your mind? All the scars, let's leave them behind. We'll light the world up now, let the fire in your eyes through the darkness into the night. Oh, broken dreamer, is your mind? All the scars, let's leave them behind. We'll light the world up now, let us fire in your eyes through the darkness into the light. Oh, broken dreamer, is your mind? All the scars, let's leave them behind. We'll light the world up now, let us fire in your eyes.